अब, हेलो फ्रेंड्स, मैं नेम इज राहुल, इस वीडियो में आपको भारत की एक महतपुर्ण कम्पनी जेट एर्वेज के बारे में महतपुर्णarm जनकारी बताऊँगा, जो जेट एर्वेज है, यह भारत की महतपुर्ण एर्वेज कम्पनी है, इसका जो संचाला ने यह पूरी तरह से बंद हो चुका है यह जो इसका जो संचाला ने यह 18 अपरेल 2019 से पूरी तरह से बंद हो चुका है यहां बता दू मैं जो बड़ा यह संकट है जेट एरवेज का संचाला पूरी तरह ठप हो गया और जो 20,000 लोग इसमें काम कर रहे थे उनकी नौकरी भी खत्रे में इसका जो आखरी उड़ान थी यह अब्रसर से दिल्ली की बीज थी यहां देख सकते हैं दिवालिया होने के कगार पर पहुंची जेट एरवेज ने बुद्धवार रात अपनी आखरी उड़ान बरी आर्थिक तंगी से जूज रही एरलाइन ने बैंकों से अपाट फंड नहीं मिलने के बाद सभी घरेलू और अंट्रस्टे उड़ानों को अस्थाई रुप से बंद करने का फैसला किया है इसके शलते 20,000 कर्मचारियों की नौकरियों पर भी संकट आ गया है कंपनी को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की अगवाई वाले कर्ज जाताओं ने समुह कर्ज जाताओं के समुह ने 400 करोन रुपे का अपाट हंड देने से इकार कर दिया कंपनी ने बंबे श्टाउक एक्सेंज को बताया की उसे संचालन बंद करना पड़ रहा है उसके पास इंधन और रोजमर्रा के खर्च की रकम भी नहीं है बुद्वार रात साड़े दस बजे अमरसर से दिल्ली के भी के लिए हेरलाइट ने अपनी आखरी उडान संचालन की कंपरी ने मंगलवार को सरकार के दखल से बैंकों से मदद की उम्मी जताई थी कहा था फंड नहीं मिला संचालन बंद करना पड़ेगा तो जेट एर्वेज की जो उडाने थी वो अब अस्थाई रूप से बंद है वो नहीं चल रही है इस वीडियो में आपको जाटे एर्वेज से संबंदीत महत्र पूश जानकारी बताई है मैं अपने चैनल आर्जी स्टूडियो में बेविने कॉम्प्रेटर एक्जाम्स के लिए वीडियो बनाता हूँ जैसे की टीचर्स, इलिजिबिटी टेस्ट, एससी, बैंक, रेल्वे, ग्रूप सी, आईएस, पी, से साधी और इजने एक्जाम्स की स्टेडिक लिए एक मैंने वार्षब गूर्प बना रखा है जिसका लेंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बिल जाएगा और जो कनिडेट्स, टीचर्स, टीचर्स से लिजिबिटी टेस्ट की तैयरे कर रहे है वो मुझे और अकैडमी में भी फॉलो कर सकती हूँ वहाँ पे मैं उसके लिए वीडो बना रहा हूँ जिसका लेंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वीडो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद किरप्या वीडो को लाइक जरू कीजेगा कमेंट करके बताएगा वीडो आपको कैसा लगा ऐसे ही मैं महत्तपूर जानकारी आपको बताता हूँ किरप्या चैनल को सब्सक्राइब करके वीडो देखने के बहुत बहुत धन्यवाद जया हिंद